अस्सलामु अलैकुम टू एवरीवन, आप सबका वेलकम है आपके अपने channel chalk and Duster Academy पर। हम उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे से होंगे। तो आज जो है हम बात करेंगे, सबसे पहले हम जो है हमारे कोर्स के बारे में बात करेंगे। हमारा जो कोर्स है जो कि ऑलरेडी हमारे ऐप पर चल रहा है, जो कि UGC NET दिसंबर 2024 के लिए जो हमने जो बैच लॉन्च किया था, उसमें जो है ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे जो है ज्वाइन हुए हैं और वो जो है उनकी क्लासेस अच्छे से हो रहे हैं Paper 2 के लिए, यानी कि उर्दू के लिए। तो अगर आप भी हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप भी जो है हमारे साथ जुड़ सकते हैं। अभी बहुत ज़्यादा टाइम है दिसंबर के लिए, तो आप भी हमारे साथ अपनी प्रिपरेशन को जो है शानदार कर सकते हैं। अगर आपको हमारे कोर्स के रिलेटेड जो है कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, आपको भी अगर कोर्स लेना है तो आप जो है इन नंबरात पर जो है राबता कर सकते हैं। Nine zero four five double two zero four three two ये नंबर जो है आप इस पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, आप इस पर कॉल कर सकते हैं और कोर्स के हवाले से जो है आपको डिटेल मिल जाएगी। Nine zero four five double two zero four three two. तो कोर्स के हवाले से अगर आपको कुछ भी जानना है तो इस नंबर पे आप कंटेक्ट करेंगे, आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो बाकी जो है एग्ज़ाम रिलेटेड आपको यहाँ पे पढ़ाया जाएगा, वीकली टेस्ट यहाँ पे दिए जाते हैं, डाउट सेशन यहाँ पे होते हैं, रिकॉर्डेड फॉर्म में भी क्लासेस मिलते हैं और उसके साथ साथ लाइव क्लासेस भी जो है यहाँ पे प्रोवाइड किए जाते हैं। तो अगर आप भी तैयारी करना चाहते हैं तो बिना देर किए हुए आप भी हमारे साथ जुड़ जाइए, तो अपनी तैयारी जो है शानदार तरीके से कर लीजिए। और अगर हम देखेंगे आज की क्लास में जो है हम मोमिन खान मोमिन के बारे में पढ़ेंगे, इनकी हालात ज़िंदगी ज़िंदगी के ऊपर जो है जायज़ा लेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे मोमिन खान मोमिन जो है इनका क्या नाम था। तो सबसे पहले अगर हम देखेंगे मोमिन खान मोमिन जो है इनका जो नाम था मोहम्मद मोमिन खान इनका नाम था। और तखल्लुस की अगर हम बात करेंगे, इनका जो तखल्लुस था वो क्या था, तो मोमिन जो है इनका तखल्लुस था। नाम था इनका मोहम्मद मोमिन खान और तखल्लुस था इनका मोमिन। मोमिन खान मोमिन जो है कब पैदा हुए हैं, तो ये जो है अठारह सौ ईस्वी में पैदा हुए हैं। कहाँ पर पैदा हुए थे, तो दिल्ली में पैदा हुए थे। मोमिन खान मोमिन जो है अठारह सौ ईस्वी में पैदा हुए थे और दिल्ली में ये पैदा हुए थे। और इनकी जो वफा वफ़ात हुई है 1852 ईस्वी में ये वफ़ात कर गए थे दिल्ली में ही। यहाँ पर आप याद रखेंगे मोमिन खान मोमिन जो है दिल्ली में ही पैदा भी हुए थे और इनकी वफ़ात भी जो है दिल्ली में ही हुई थी। जैसे कि मीर दर्द जो है वो भी पैदा हुए थे दिल्ली में ही और वफ़ात भी दिल्ली में ही वो जो है उनकी हो गई थी। उसी तरह जो है मोमिन खान मोमिन की भी पैदाइश और वफ़ात भी दिल्ली में ही हुई थी, आप याद रखेंगे। और दिल्ली जो है दरवाजे के बाहर शाह वलीउल्लाह के ख़ानदान ख़ानदानी कब्रिस्तान में दफन है। मोमिन खान मोमिन जो है दफन कहाँ पे है, तो दिल्ली में ही है। दिल्ली दरवाजे के बाहर जो शाह वलीउल्लाह के ख़ानदानी जो, जो इनका कब्रिस्तान था उसी में ये दफन है मोमिन खान मोमिन। तो इसके बाद अगर हम बात करेंगे मोमिन खान मोमिन जो है कोठे से गिरने की वजह से इनकी मौत हुई थी। ये एक हादसा हुआ था इनके साथ, कोठे से गिरे थे। कोठे से गिरने के बाद जो है कुछ महीनों के बाद इनकी जो है डेथ हुई थी, यानी कि इनकी मौत हो गई थी। मोमिन की मौत कोठे से गिरने की वजह से हुई थी। मोमिन जो है मौत से चंद महीने पहले मोमिन कोठे से गिर पड़े थे। क्या हुए थे? मोमिन खान मोमिन जो है मौत से पहले चंद महीने पहले कोठे से गिर पड़े थे, जिसकी वजह से हाथ पांव टूट गए थे। मोमिन के साथ क्या हुआ था? ये कोठे से गिर पड़े थे, जिसकी वजह से क्या हुआ था? इनके जो हाथ पांव थे वो टूट गए थे। इस हादसे की तारीख कही जो आखिरकार मौत की तारीख भी साबित हुई और ये इनके मज़ार पर कुंदा है, दस्त व बाज व बशक्कत हाथ पांव टूट गए थे। जैसे कि मैंने पहले ही बोला था, ये जो है इनकी मौत किस वजह से हुई थी, ये भी एक कारण था, कोठे से गिरने की वजह से। मौत से चंद महीने पहले ये जो है कोठे से गिर पड़े थे। क्या हुआ था इसके इनके साथ? हाथ पांव जो है टूट गए थे। मोमिन खान मोमिन के हादसा की अगर हम देखेंगे इस हादसा की तारीख है, कहीं ना कहीं आखिरकार मौत की तारीख भी साबित हुई। तो अगर हम बात करेंगे मोमिन खान मोमिन जो है इनके वालिद का क्या नाम था, तो मोमिन खान मोमिन जो है इनके वालिद का जो नाम था गुलाम नबी खान था। इम्पॉर्टेंट है, आप याद रखेंगे। इनके जो वालिद का नाम था गुलाम नबी खान था और मोमिन का ख़ानदानी पेशा क्या था? तबाबत था, यानी तिब के जो है इनका पेशा था, तिब का इलाज का जो है इलाज करते थे, डॉक्टर थे या जिसको हम हकीम भी बोलते हैं बोलते हैं। तो ये जो है इनका ख़ानदानी पेशा था और मोमिन का ख़ानदानी पेशा तबाबत का था। और अगर हम आगे देखेंगे ग़ुलाम जो है ग़ुलाम नबी जो है हकीम ग़ुलाम नबी ख़ान जो कि वालिद थे मोमिन ख़ान मोमिन के, उनके मुर्शिद जिनका नाम था शाह अब्दुल अज़ीज़, जो हकीम ग़ुलाम नबी ख़ान के मुर्शिद थे जिनका नाम था शाह अब्दुल अज़ीज़, इन्होंने मोमिन की पैदाइश पर मोमिन के कान में आज़ान दी थी और मोमिन का नाम क्या रखा था, क्या तजवीज़ किया था? तो मोमिन तजवीज़ किया था। किन्होंने? हकीम ग़ुलाम नबी जो कि मोमिन के वालिद थे, मोमिन के वालिद के जो मुर्शिद थे जिनका नाम था शाह अब्दुल अज़ीज़, इन्होंने ही मोमिन की पैदाइश पर कान में आज़ान दी थी और मोमिन नाम तजवीज़ किया था। हालांकि घर वालों ने जो है हबीबुल्ला नाम रखा था मोमिन खान मोमिन का। और इसके बाद जो है मोमिन ने अरबी शाह अब्दुल कादिर से और तिब अपने वालिद हकीम ग़ुलाम नबी से पढ़ी थी। मोमिन की अगर हम बात करें कि इन्होंने जो है अरबी की तालीम किससे हासिल करी थी, तो शाह अब्दुल कादिर से इन्होंने अपनी अरबी तालीम हासिल की थी और तिब जो है अपने वालिद यानी कि हकीम ग़ुलाम नबी ख़ान से इन्होंने पढ़ी थी मोमिन खान मोमिन ने। और मोमिन खान मोमिन जो है मोमिन खान मोमिन रियाजी, नजूम, मौसीकी, शतरंज में भी महारत रखते थे। रियाजी में भी, नजूमी में भी, मौसीकी में भी और शतरंज में क्या करते, क्या थी इनकी महारत हासिल थी। और मोमिन को इल्म रमल और तारीख गोई में भी महारत हासिल थी। यानी कि जो है इल्म रमल जो है इसमें भी इनको क्या थी? महारत हासिल थी। इल्म गैब था और तारीख गोई में भी इनको क्या थी? महारत हासिल थी। मोमिन की शायरी के उस्ताद कौन थे? तो शाह नसीर थे। अब हम देखेंगे जो मोमिन की शायरी के उस्ताद थे, इंपॉर्टेंट है, इनके जो शायरी के उस्ताद थे वो कौन थे? तो शाह नसीर इनके शायरी के उस्ताद थे। और मोमिन जो है मसलकन वहाबी थे। मोमिन क्या थे? तो वहाबी थे। ये जो है हाफिज़ कुरान भी थे। मोमिन खान मोमिन वहाबी थे और इन्होंने जो है हाफिज़ भी किया था, हाफिज़ कुरान भी थे। और मोमिन ने दो शादियाँ की थी। पहली शादी जो है 1833 ईस्वी में एक ज़मींदार ख़ानदान की लड़की से की थी, लेकिन ये जो है निभा नहीं पाए थे उस शादी को, तो जिसकी वजह से जो है ये अलग हो गए, जो कि 1833 में इनकी शादी हो गई थी। और मोमिन की जो दूसरी शादी है जो कि किसके साथ हुई थी? ख्वाजा मीर दर्द के ख़ानदान में हुई थी। जो मोमिन खान मोमिन है इनकी जो दूसरी शादी हुई थी ख्वाजा मीर दर्द के ख़ानदान में हुई थी और इनसे एक लड़का अहमद नसीर ख़ान जिसका नाम था वो पैदा हुआ था और एक लड़की मोहम्मदी बेगम, ये दोनों जो है एक लड़का और एक लड़की पैदा हुई थी। दूसरी शादी जो की थी मोमिन खान मोमिन ने, ये दोनों जो है बक़ैद हया बक़ैद हयात रहे, यानी कि अहमद नसीर ख़ान और मोहम्मदी बेगम। और इसके बाद जो है मोमिन की माशूका का जो नाम था उम्मुल फ़ातिमा था। क्या था? मोमिन की जो माशूका था, माशूका थी सॉरी, उनका नाम था उम्मुल फ़ातिमा और तखल्लुस उनका हिजाब था। मोमिन की माशूका का नाम उम्मुल फ़ातिमा और तखल्लुस हिजाब था। मसनवी कौल गमी, ये एक मसनवी है मोमिन ख़ान मोमिन की जिसका नाम है कौल गमी। इसमें मोमिन खान मोमिन ने माशूका का किरदार है। इसमें अगर हम देखेंगे जो कौल गमी है मसनवी मोमिन खान मोमिन की, इसमें जो है उनकी जो माशूका थी उनका किरदार है, जिनका तखल्लुस क्या है? साहिब जी है, जिनका तखल्लुस साहिब जी है। और अगर हम बात करेंगे मामला बंदी जो है मोमिन के कलाम का ख़ास वसफ़ रहा है। इंपॉर्टेंट है मामला बंदी जो है किसके कलाम में पाई जाती है? तो मोमिन के कलाम में। मामला बंदी मोमिन के कलाम में क्या है? ख़ास वसफ़ है। और मोमिन के गज़लों का दायरा हुस्न व इश्क तक ही महदूद था। अगर हम देखेंगे इनकी गज़लों का दायरा जो है हुस्न व इश्क तक ही महदूद था। मोमिन सनत मुकर शायराना के मौजूद थे। मुकर शायर अपनी बात से क्या जो है मुकर जाते थे, इसलिए उनको जो है मुकर शायराना के मौजद कहा जाता है। मोमिन जो है सन्नत मकर शायराना के क्या थे? मौजद है। मोमिन अपने जो है तखल्लुस को, जिनका तखल्लुस था मोमिन, उसको माने खेज़ अंदाज़ में इस्तेमाल करते हैं। मोमिन का जो तखल्लुस था मोमिन था, उसको अपने जो है क्या करते थे, माने को जो है तखल्लुस को माने खेज़ अंदाज़ में इस्तेमाल करते थे मोमिन ख़ान मोमिन। और मोमिन की गज़लों में इश्किया जज्बात का बरमला इजहार रंगीनी और शगुफ्तगी पैदा कर देता है। मोमिन की जो गज़लों में इश्किया जज्बात का बरमला इजहार रंगीनी और शुगुफ्ती शगुफ्तगी पैदा कर देता है, जैसे कि हमने ऊपर ही पढ़ा है। मोमिन की गज़लों का दायरा क्या था? हुस्न व इश्क तक ही महदूद था। और इसके बाद अगर हम देखेंगे जो मोमिन के शागिर्द थे, जिनके बारे में हम देखेंगे, शेफ्ता थे, इनके शागिर्द थे। मीर हसन जो है मोमिन खान मोमिन के शागिर्द थे। तस्कीन थे। मीर गुलाम अली वहशत क्या थे, इनके शागिर्द थे। और इसके अलावा असगर अली ख़ान नसीम। शेफ्ता, मीर हसन, तस्कीन, मीर गुलाम अली वहशत, असगर अली ख़ान नसीम, ये सारे क्या थे? मोमिन खान मोमिन के शागिर्द थे। और अगर हम शायरी में देखेंगे, जो मोमिन खान मोमिन के उस्ताद थे वो थे शाह नसीर।